नमस्कार दोस्तों मेरा नाम पूजा है और आज मैं यह जो वीडियो बना रही हूँ वो पीपल फार्म के हैश्टैग क्लीन मिल्क इनिशेट को सपोर्ट करने के लिए बना रही हूँ इस वीडियो के माध्यम से मैं जो लोगों और जो डेवी कंपनिया हैं उनसे बेसिकली दो सवाल पूछना चाहूंगी मेरा पहला सवाल ये है कि जब हमारी गाए जो एक टाइम लिमिट तक ही दूद दे सकती है जब वो बूड़ी हो जाती है और गाए जो दूद देने में सक्षम नहीं रहती तो उस गाए का क्या किया जाता है क्योंकि हम जहां भी देखते हैं किसी के घर में आजकल बूड़ी गाए तो दिखती नहीं है तो जब वो कह बूड़ी हो जाती है तो आखिर उसका किया क्या जाता है और मेरा दूसरा प्रशन ये है कि जब किसी गाए या किसी भैस का जब बच्छरा होता है यानि मेल काल्फ होता है तो उसका वो लोग क्या करते हैं यूज़ की जादतर cases में हग यही सुनने को मिलता है कि जो male calls है उनका survival rate इतना नहीं है वो लोग जादतर survive नहीं कर पाते हैं लेकिन ये बात सरासर गलत है जो कि हम सब लोग जानते हैं तो मैं यही पूछना चाहूँगी कि आखिर उन बच्छरों का क्या किया जाता है अब आते हैं इस बात पर कि आखिर हमें ये वीडियो बनाने की जरूरत क्यों पढ़ रही है मैं अपनी बात करूंगी कि मुझे ये वीडियो बनाने की जरूरत क्यों पढ़ी या मुझे क्यों लगा कि ये वीडियो बनाना जरूरी है क्योंकि मैं अपने बारे में बात करूँ तो मैं एक वेज़ेटेरियन हूँ और मैं वेज़ेटेरियन इसलिए नहीं हूँ क्योंकि मैं नॉन्वेज को खाना नहीं चाहती या मुझे किसी फूड में दिल्शस्पी नहीं है मैं vegetarian इसलिए हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी वज़ा से किसी भी जीव को मेरी वज़ा से कोई दिक्कत हो या उन्हें कुसी परिशानी का सामना करना पड़े या मेरी तरफ से उन्हें कोई तकलिफ पहुँचाई जाए जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर कोई vegetarian है तो वो जो है अपनी diet में दूद, दही, लसी इन सब चीज़ों का यूँज जादा करता है लेकिन मुझे भी recently ये चीज़ पता चली कि हम जो ये दूद ये दूद के product यूज़ कर रहे हैं वो भी कोई बहुत clean milk से नहीं आते यानि कि ऐसा नहीं है कि इस दूद को लेने के लिए जानवरों को तकलिस नहीं पहुँचाई जाती जो भी बाकी industries हैं वहाँ पर ये चीज़ खुली तौद पर की जाती है कि हाँ हम जानवरों को मार रहे हैं उनसे ये products ले रहे हैं लेकिन जो dairy industries हैं वहाँ पर ये काम किया जाता है लेकिन वह बहुत ही गुपचप तरीके से हो रहा है और जो लोग हैं जो नहीं चाहते किसी और को तकलिफ पहुचाना ये उनके साथ बहुत बड़ा धोका है कि मैं dairy companies से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगी कि आप लोग या तो हमारी इन दो प्रशनों के उत्तर दे दीजिए या तो जो आप products बनाते हैं उस पर mention कीजिए कि हाँ ये product किसी जानवर को तकलिफ पहुचा कर आप तक पहुचा है जो vegetarian लोग हैं या जो लोग हैं जो दूसरों को तकलिफ नहीं पहुचाना चाहते तो वो जो लोग हैं वो at least चुन सकें कि वो इस product को use करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी ये चीजे हैं इन्हें लोगों के सामने लाया जाए हमारा मूटी यह है कि यह जो छुपी वे सचाई है डेरी इंडिस्ट्री की वो सब के सामने आए कि यह चीज नॉर्मली हमारे आसपास के घरों में भी हो रही है जो हम तक दूद के सप्लाई करते हैं लेकिन यह ऐसी बात है जिससे कभी उजागर नहीं किया जाता और जादतर लोग यह मैं अपनी ही बात करूं तो मुझे इतने एज आने तक नहीं पता था कि हमारे दूद क के लिए किस तरह से जानवरों को परिशान किया जाता है आई होप जो डेरी इंडिस्ट्रीज हैं वो हमारे प्रिशनों के उत्तर देंगी और जो सच्चा ही है वो हम सब के सामने है अजिए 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 झाल